फर्रुखाबाद भारतीय इतिहास का एक बहुत ही महत्वपूर्ण पन्ना है। आजकल शहर में अनधिकृत कब्जों को हटाने का अभियान युद्ध स्तर पर चल रहा है।
अतिक्रमण हटाओ अभियान चलाया गया तो उसके बाद सीएम की पार्टी भारत मीडिया से रूबरू हुई थी और बताया था कि कि कल से फर्रुखाबाद के रेलवे रोड पर कार्रवाई शुरू हो जाएगी।
शायद महाभारत कालीन शहर के रूप में इसकी पहचान बनाने की कोशिश हो रही है। हमारे सांसदों व विधायकों ने इसका नाम पांचाल नगर रखने की सिफारिश पहले से की हुई है।
और आप देख रहे हैं कि आज से रेलवे रोड से।
यहाँ के कई स्थल महाभारत कालीन माने जाते हैं। हो सकता है इनका भी नया नामकरण होना हो। कम्पिल, जिसका वर्णन महाभारत साहित्य में है, ये दक्षिण पांचाल की राजधानी थी। कम्पिल, संकिसा व कन्नौज में खेत जुताई व खुदाई में प्राचीन कालीन वस्तुएं मिलती है। इस धरोहर को सहेजने की कभी कोशिश की ही नहीं गई। ऐसे में लोकल कलेक्टर्स द्वारा संरक्षित एंटीक महत्वपूर्ण हो जाते हैं। ये क्षेत्र का इतिहास खोलने का काम करती हैं। शहर के प्रसिद्ध डा. रामकृष्ण राजपूत म्यूजियम में प्राचीन काल से आज तक का प्राचीन कालीन एंटीक्स का बड़ा ही महत्वपूर्ण कलेक्शन है।
और साथ साथ कॉफिन में इसमें लकड़ी के कॉफिन में अच्छे से सजाया गया है और जो मानव आकृतियाँ बनाई इसमें एक आप देख सकते हैं कि ये एक फेस है, उसके कान है और ये।
अभी कुछ वर्ष पहले ही बागपत में खुदाई से दो रथ व ताबूत प्राप्त हुए थे। यह एक आश्चर्यजनक प्राप्ति थी। इससे भारतीय इतिहास को नए सिरे से देखा जा रहा है। कुछ काली मिट्टी की सीलें भी प्राप्त हुई दिखाई गई है। डा. रामकृष्ण राजपूत म्यूजियम फर्रुखाबाद में भी ऐसी ही कुछ काली मिट्टी की सीलें मैंने देखी है, जो लगभग वैसी ही है जो बागपत से प्राप्त हुई है। इस पर भी काम होने की जरूरत है। इसमें कोई शक नहीं कि हमारा शहर अति प्राचीन कालीन है। इसमें रिसर्च की जरूरत है। रिसर्च के अभाव में हमारी अधिकतर धरोहरें नष्ट हो चुकी है या कब्जाई जा चुकी है। वर्तमान में भाजपा के नेतृत्व वाली सरकार ने सत्ता में आने के बाद भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद आईसीएचआर के नियुक्त निदेशक प्रोफेसर वाई एस राव ने स्पष्ट रूप से कहा कि उनका उद्देश्य कुरुक्षेत्र में पांडवों और कौरवों के बीच लड़े गए महाभारत युद्ध की तिथि का पता लगाना है। पूर्व आईसीएचआर निर्देशक रोमिला थापर ने अपने काम के आधार पर पाया कि महाभारत एक महाकाव्य है जिसमें अलग अलग कालखंडों की कहानी है। कम से कम इसके 300 भिन्न भिन्न वर्जन हैं। उनका तर्क है कि इस महाकाव्य की कुछ घटनाओं में कबीले आधारित समाज की एक तस्वीर दिखाई गई है, जबकि अन्य विशेषताएं जाति व्यवस्था के अस्तित्व में आने के बाद ही संभव थी। रामायण व महाभारत महाकाव्य है या इतिहास, इस पर भिन्न भिन्न मत हो सकते हैं, किंतु धर्म या कहानी के आधार पर इसे सिद्ध करने की कोई भी कोशिश भ्रम पैदा करेगी। मेरा मानना है कि जनमत के आधार पर नामकरण न होकर धरोहर क्या बोलती है के आधार पर नामकरण किया जा सकता है। अगर फर्रुखाबाद एक महाभारत कालीन शहर सिद्ध हो जाए। अगर पोस्ट पसंद आई हो तो लाइक करना न भूलें, सब्सक्राइब कर दें व साथ में लगी घंटी अवश्य दबा दें।